तो चलिए आज की इस वीडियो में हम लोग क्लास नौवीं का Ganit prashnawali 1.3 को सॉल्व करेंगे, ठीक है। 1.3 को आप लोग को सीखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसमें जो प्रश्न है ना बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट। इसलिए इस वीडियो को, इस क्लास को एंजॉय के साथ देखना है, मस्ती के साथ देखना है। सारे क्वेश्चन आप लोग को मस्ती के साथ ही बताने की कोशिश करेंगे। बस आप पेशेंस बना करके क्लास को अटेंड कर लीजिए, सारे क्वेश्चन आपको आ जाएगा। क्या तैयार हो? तैयार होंगे तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, हाँ सर तैयार हैं। और साथ में आप कहाँ से हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, और साथ में अपना प्यारा सा नाम भी ज़रूर लिखिएगा कमेंट बॉक्स में। बस एक अपना नाम भी लिख सकते हो, ठीक है। और आप कहाँ से देख रहे हो ये भी लिख दीजिएगा। चलो स्टार्ट करते हैं prashnawali 1.3 का पहला प्रश्न क्या है। निम्नलिखित भिन्नों को दशमलव रूप में लिखिए और बताइए कि प्रत्येक का दशमलव प्रसार किस प्रकार का है। अब देखो, आपको सबसे पहले हम क्वेश्चन के बारे में समझाएंगे। जब आप क्वेश्चन अच्छे से समझ जाएंगे ना, प्रश्न को ऐसे ही बना डालोगे और लाइफ टाइम आपको याद रहेगा। भूलते कौन स्टूडेंट हैं जिनको प्रश्न अच्छे से समझ में नहीं आया और आंसर के पीछे रटने लग गए, टक्का मारने लग गए, रट्टा मारने लग गए, टक्का बोल दिए, रट्टा के चक्कर में टक्का बोल दिए। तो ऐसे जो करते हैं ना, उनको दो दिन तीन दिन के बाद साफा भूल जाते हैं। साफा मतलब बिल्कुल, ठीक है। तो हम लोग पहले क्वेश्चन को समझेंगे। आपको यूनिक स्टूडेंट बनना है मेरे दोस्त, तो यूनिक से पढ़ना भी पड़ेगा, ठीक है। तो क्वेश्चन को पढ़ो और सीखो क्या क्या क्वेश्चन में बोल रहा है। बोला है निम्नलिखित, निम्नलिखित का मतलब होता है नीचे, भिन्नों को दशमलव रूप में लिखिए। जो भिन्न दिया है ना, ये सब भिन्न में दिया है, इसे दशमलव रूप में करना है। दशमलव जानते हो किस में करना होता है, तो भाग दे देंगे, दशमलव में आ जाएगा। लेकिन आपको ये भी बताना है कि प्रत्येक का जो दशमलव प्रसार, मतलब जो आंसर आएगा उसको प्रसार बोलते हैं, वो किस प्रकार का है। मतलब प्रकार भाई क्या क्या होते हैं हमें पता नहीं है, अभी आपको हम बताते हैं, आप बस एंजॉय के साथ देखो ना, मज़ा आ जाएगा, ठीक है। चलो हम क्या करते हैं, पहले हम आ, पहले प्रश्न को सॉल्व करते हैं, हल करते हैं, उसके बाद बताएंगे कि क्या होते हैं प्रसार का प्रकार, ठीक है। तो आइए हम पहले भाग दे करके चेक करेंगे। ये 36 में 100 से भाग देना है, 36 में क्या करना है, 100 से भाग देना है। तो क्या हम यहीं पर भाग करके लिपा पोती कर दें? नहीं, हम लोग क्या करेंगे, पहले लिखेंगे बराबर का साइन, बराबर का साइन दे दिए ना। अब क्या करेंगे, हम जाएंगे रफ में। रफ में देखो आगे, रफ का मतलब होता है पीछे चले जाओ या कोई फटा हुआ पेज ले लो जहाँ थोड़ा जगह हो। अब क्या करेंगे, 36 में 100 से भाग दे देंगे, 36 में 100 से भाग दे देंगे।
देने आएगा सबको, किसी को कोई दिक्कत नहीं होगा। चलो अब 36 में सौ से भाग हम दे रहे हैं तो क्या भाग जाएगी? कह रहा है नहीं जाएंगे। क्या है जी, जाओ ना यार, जाएंगे, कुछ शर्त है। क्या शर्त रखता है? कहता है कि देखो हम छोटे हैं इनसे, तो हम कैसे हो सकते हैं भाग, तो नहीं जाओगे ना तो मेरे लिए आप जीरो पॉइंट दे दो। क्या मांग, क्या मांगता है? जीरो पॉइंट मांगता है। कब? जब जिसमें भाग देना होता है और जिससे भाग दिया जाता है उससे भाग वाला छोटा हो जाए, जिसमें भाग देना होता है भाग देने वाले से छोटा हो जाए, तो क्या मांगता है? कहता है कि हमें जीरो पॉइंट दे दो। तो हमने जीरो पॉइंट दे दिया। अब कहता है कि जैसे आपने जीरो पॉइंट दे दिया ना, अब हमारे लिए, अब हम फ्री माइंड हो गए, फ्री हो गए, अब उड़ने लग जाएंगे। कैसे उड़ेंगे? तो देखो सबसे पहले कहता है कि हम एक जीरो जहां भी हमको छोटे पड़ेंगे और एक जीरो की नीड होगी तो हम एक जीरो रख सकते हैं पूरे भाग में। जहां जहां सिर्फ एक डिजिट की नीड होगी तो एक जीरो बिना मतलब के रख सकते हो, क्योंकि आपने जीरो पॉइंट एक इसको दे दिया है। ये जीरो पॉइंट एक क्या करता है, जहां भी भाग देने में एक जीरो की नीड होगी, जरूरत होगी, वो दे सकता है ऐसे ही फ्री में। क्यों? क्योंकि जीरो पॉइंट एक हमने इसको दे दिया ऑलरेडी स्टार्टिंग पॉइंट में ही। ओके, अब देखो 360 में 100 से भाग देना है तो कितने बार में जाएगा? तीन बार में। 300, ये देखो कट गया, जीरो में से जीरो जाएगा जीरो ही होगा, छः में से जीरो जाएगा छः होगा, साठ हो गया। अब ये क्या कह रहा है, अब हम फिर छोटे हो गए, तो आपने जीरो पॉइंट दिया ना, तो जहाँ एक जीरो की नीड होगी आप इसे दे सकते हो। क्यों? क्योंकि पहले से ही जीरो पॉइंट दे दिए हैं। अब बात समझ में आ गया होगा। अब ये छः सौ हो गया, सौ में कितने से भाग करें? छः से, तो ये होगा छः सौ। ये देखो हमारा पूरा पूरा कट जाएगा और इसका जो दशमलव प्रसार आया जीरो दशमलव तीन छः आ गया। अब ये नहीं कि आप बोल दोगे जीरो पॉइंट छत्तीस, बिल्कुल गलत हो जाएगा। ऐसे आपको बोलना होता है जीरो पॉइंट तीन छः, मतलब दशमलव के बाद एक एक अंक बोलना पड़ता है। याद रखिएगा इस बात को, लाइफ टाइम याद रहेगा, ठीक है। चलो हमने जब छत्तीस में सौ से भाग दिया मेरे भाई, तो ये आया है आपका जीरो पॉइंट तीन छः आया है, ठीक है। आपसे बोला गया था भिन्न को दशमलव में लिखिए, हमने दशमलव में लिख दिया। अब बोला है प्रत्येक दशमलव प्रसार किस प्रकार का है, ये प्रसार क्या है? अब ये जो प्रसार, इसको क्या बोलते हैं? प्रसार बोलते हैं। ये किस प्रकार का है? तो प्रसार जो होता है ना, प्रसार जो होता है वो दो प्रकार के, पहला शांत और दूसरा अशांत। अब शांत किसे बोलेंगे, अशांत किसे बोलेंगे, क्योंकि इसको पहचानना है। तो जिसको देखो आप पूरा पूरा भाग दे करके मतलब कंप्लीट आंसर आ जाए, उसको बोलेंगे शांत। देखो इसको कंप्लीट भाग करने पर पूरा पूरा कट गया तो इसको शांत बोलेंगे। और जिसको भाग देने पर वो आते जा रहा है, जाते जा रहा है, आते जा रहा है, आते जा रहा है, मतलब वो कट नहीं रहा है पूरा पूरा, उसको बोलेंगे अशांत। जैसे कभी कभी होता है कि जीरो पॉइंट तीन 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 ऐसे ही आते जा रहा है, इसको क्या बोलेंगे? अशांत। या कहीं देखे होंगे आप zero point four six four six seven dot dot dot, मतलब ये आते जा रहा है, आते जा रहा है, इसको क्या बोलते हैं? अशांत बोलते हैं। याद रहेगा ये बात, तो कभी नहीं भूलोगे, ठीक है। चलो तो हम इसे क्या बोल देंगे, इसे हम क्या बोलेंगे, सोचो सोचो क्या बोलेंगे, इसे बोलेंगे शांत, क्योंकि ये पूरा पूरा कट गया। क्या बोलेंगे? शांत, ठीक है। अगला देखो, एक बटा ग्यारह है तो एक में ग्यारह से पहले भाग देंगे ना। आइए अब आपको बातें समझ में आ गई होगी। अब एक में ग्यारह से भाग देना है, नहीं जा रहा है, आप इसे जीरो पॉइंट दे सकते हो, ठीक है। तो एक जीरो की छूट हो गई तो जीरो हमने एक दे दिया, लेकिन फिर भी इससे छोटा हो रहा है, अभी भी इसको ज़रूरत है, तो अब दो जीरो जब देंगे ना, एक जीरो बैठाना पड़ेगा, तभी आप यहाँ जीरो दे सकते हो। अब इसको भागा दो, नौ बार में ग्यारह नवा निन्यानवे, ये देखो कट करके फिर से वन आ जाएगा, भाग नहीं जाएगा। फिर इसमें जीरो देंगे, एक और जीरो देना पड़ेगा, एक और जीरो रखेंगे, फिर ग्यारह नवा निन्यानवे, यानी फिर यहाँ से एक आएगा, फिर डबल जीरो देना पड़ेगा, यहाँ पर जीरो नौ करना पड़ेगा। तो यहाँ मतलब है ना कि ये जो जीरो नौ की जो बात आ रही है, ये जीरो नौ जीरो नौ जीरो नौ बार बार आएगा, लेकिन ये पूरा पूरा कभी कट नहीं सकता। तो सीधा मतलब है ये जीरो नौ जीरो नौ जीरो नौ जीरो नौ बार बार लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप सीधा बस ये लिख दो जीरो पॉइंट जीरो नौ जो शुरू में आया है, आप इस पर रेकरिंग लगा दो। ये रेकरिंग का मतलब होता है कि जीरो नौ जो है ना, ये जो बार बार आते जाएगा उसका मतलब है जीरो नौ लिख दिए शॉर्ट में और इस पर रेकरिंग लगा दो, मतलब है ये बार बार आएगा। तो हमने जब इसको भाग दिया तो क्या आया, जीरो पॉइंट जीरो नौ। क्या भाग देने पर आया, जीरो पॉइंट जीरो नौ, और नौ पर जीरो नौ पर क्या है, रेकरिंग है, यानी ये बार बार आ रहा है, मतलब एक आपका पेज ये ख़त्म हो जाएगा लेकिन इसका भाग कभी ख़त्म नहीं होगा। तो ऐसे प्रसार को क्या बोलते हैं, अशांत बोलते हैं। क्या बोलते हैं, अशांत बोलते हैं, ठीक है, याद रहेगा। चलो अगला देखो, ये पूर्णांक में है, तो इस पूर्णांक को पहले तोड़ेंगे, आठ चौका बत्तीस और एक जोड़ देंगे, ये हो जाएगा तैंतीस, तैंतीस बटा आठ, ठीक है। अब तैंतीस में आठ से भाग देंगे, देखो कट रहा है कि नहीं कट रहा है, तैंतीस में आठ से भाग देंगे, आठ चौका बत्तीस जाएगा चार बार में, यहाँ से आ जाएगा एक, नहीं जा रहा है, छोटा हो गया, इसको जीरो क्या हो सकता है, तो यहाँ पर क्या बैठा देंगे, पॉइंट। अब आपको सर जीरो क्यों नहीं, तो जब कोई अंक नहीं रहता है तब जीरो पॉइंट बैठाया जाता है, जब अंक हो जाता है तो सिर्फ पॉइंट दे दो, उसका मतलब एक जीरो दे सकते हो। एक बार में जाएगा आठ, फिर इस यहाँ से दो, एक जीरो दे सकते हो क्योंकि दशमलव बैठा दिए हो, आठ दूनी सोलह, और यहाँ से क्या हो गया चार, जीरो बैठा सकते हैं, आठ पाँच चालीस, ये देखो पूरा पूरा कट गया, ये आपका आंसर आया चार दशमलव चार दशमलव एक दो पाँच, ये आपका आंसर। ठीक है, यानी ये देखो ये पूरा पूरा कट गया है। जब पूरा पूरा कट जाता है तो उसका प्रसार क्या होता है, शांत होता है। क्या होता है, शांत होता है। ठीक है, ध्यान रखो, सब बनाने आ जाएगा। तीन बटा तेरह है ना, तो तीन में तेरह से भाग देंगे, तीन में तेरह से भाग देंगे, नहीं जाएगा ना तो जीरो पॉइंट बैठा देंगे और यहाँ तीस, तेरह दूनी छब्बीस, यहाँ से क्या हो जाएगा चार, जीरो करेंगे तेरह तिया उनचालीस, फिर नहीं जाएगा तो वन, फिर एक जीरो बैठा सकते हैं, नहीं जा रहा है, नहीं जा रहा है ना, तो फिर क्या करेंगे डबल जीरो बैठाएंगे तो यहाँ पर एक जीरो और बढ़ाना पड़ेगा। अब तेरह सात इक्यानवे, ये हो गया इक्यानवे, तो यहाँ से कितना आ जाएगा, यहाँ से आपका आ जाएगा नौ, नहीं जा रहा है एक जीरो बैठाएंगे, तेरह छक अठहत्तर, तेरह छक अठहत्तर आ गया। अब यहाँ से दो और यहाँ से कितना एक होगा ना, एक, क्योंकि यहाँ से गया बारह। अब यहाँ एक और जीरो बैठा सकते हैं, तेरह नवा, तेरह नवा कितना होता है, और तेरह नवा एक सौ तीस ना, तेरह नवा सत्रह से होगा, एक सौ सत्रह। तो यहाँ से कितना जाएगा तीन, और ये सब कट जाएगा, यानी फिर यहाँ जीरो बैठाएंगे तो देखो स्टार्टिंग वाला पॉइंट फिर से स्टार्ट हो गया, फिर से यहाँ तीस ही आ गया जो ऊपर आया था। यानी जब इसको आगे भाग देते जाएंगे तो यही चीज़ बार बार आएगा, दो तीन जीरो सात छः नौ, दो तीन जीरो सात छः नौ, मतलब पूरा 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 दुनिया का पेज खत्म हो जाएगा, लेकिन इसका भाग खत्म नहीं होगा, ये बार बार आते रहेगा। जब ऐसे आएगा उसको हम लिख देंगे क्या, पहले लिखो जीरो पॉइंट दो तीन जीरो सात छः नौ, और इस पर क्या लगा देंगे, रेकरिंग लगा देंगे। और इस रेकरिंग का मतलब क्या हुआ, ये चीज़ बार बार आएगी, तो फिर इसे क्या बोलेंगे, इसे बोलेंगे अशांत। क्या बोलेंगे, अशांत बोलेंगे। ठीक है, अब ये है दो बटा ग्यारह। अब दो बटा ग्यारह है तो क्या करेंगे, सबसे पहले हम यहाँ पर दो में ग्यारह से भाग दे देंगे, नहीं जाएगा, नहीं जाएगा तो क्या करेंगे, इसमें जीरो पॉइंट लगा देंगे और एक जीरो बढ़ा देंगे। ग्यारह एक बार में गया, अब यहाँ से क्या आएगा नौ, अब एक जीरो बैठा सकते हैं, ग्यारह नवा निन्यानवे, ग्यारह नवा कितना निन्यानवे ज़्यादा हो जाएगा ना, ग्यारह आठ अट्ठासी करो, ग्यारह आठ अट्ठासी, यहाँ से आ गया दो। देखो ऊपर वाला फिर एक जीरो बैठा सकते हैं, ऊपर वाला काम फिर से शुरू हो गया, यानी जीरो पॉइंट एक आठ जो है ना ये बार बार आते जाएगा। तो यानी हम समझ जाएंगे कि भाग देने की ज़रूरत नहीं है, ये जीरो पॉइंट एक आठ जो है ये बार बार आएगा, रेकरिंग लगा देंगे। और इसे जब रेकरिंग लग जाता है वो कभी कट नहीं सकता, तो फिर उसे बोलते हैं अशांत। ठीक है, अब ये देखो तीन सौ उनतीस बटा चार सौ, इसको भाग देकर पहले चेक करेंगे, तीन सौ उनतीस में चार सौ से भाग देना है, नहीं जाएगा ना तो जीरो पॉइंट बैठा देंगे, एक जीरो। अब देखो बत्तीस सौ में चार से भाग देना है, कितने बार में, चार बाटे बत्तीस सौ, आठ बार में बत्तीस सौ हो गया। ये जीरो, ये नौ, ये यहाँ से क्या होगा, कट जाएगा और एक कट जाएगा। एक जीरो ऊपर से तो ले सकते हैं क्योंकि पॉइंट बैठा है। चार दूनी आठ सौ, ये हो गया आठ सौ, यहाँ नहीं जाएगा सौ हो जाएगा, नौ सौ में से आठ सौ जाएगा सौ, नहीं जा रहा है तो एक और जीरो बैठा सकते हैं। तो यहाँ फिर से चार दूनी आठ सौ और यहाँ से कितना आ जाएगा दो सौ, नहीं जाएगा एक जीरो बैठा सकते हैं, दो हज़ार हो गया, चार पाँच छः बीस, यानी चार सौ से पाँच लेकर करेंगे दो हज़ार हो जाएगा। देखो पूरा पूरा कट गया, जब पूरा पूरा कट गया कितना आया जीरो पॉइंट आठ दो दो पाँच, कितना आया जीरो पॉइंट आठ दो दो पाँच। वो क्या है, ये शांत है, क्या है शांत, ठीक है। इस तरह से हमारा बनता है प्रश्न, और यदि आप मेहनत करेंगे तो आपसे क्यों नहीं बनेगा, बिल्कुल आपको बनाने आएगा। तो अब हम देखते हैं कौन सा क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर टू। टू क्या है ये भी ध्यान से देखिएगा, ये बहुत ईजी है। क्या है, पहले क्वेश्चन पढ़ो। आप जानते हैं कि एक बटा सात बराबर जीरो पॉइंट एक चार दो आठ पाँच सात है। वास्तव में लंबा भाग दिए बिना क्या आप यह बता सकते हैं कि दो बटा सात, तीन बटा सात, चार बटा सात, पाँच बटा सात, छः बटा सात के दशमलव परिसर क्या है? यदि हाँ तो कैसे? देख मेरे दोस्त, बहुत इजी है, बहुत इजी। जितना आप लोग अपनी जो क्या बोले बोले कि छोड़ दे, जितना आप लोग की गर्लफ्रेंड का ना नाम याद रखते हो, कभी भूलते नहीं हो, उसी तरह ये भी है, सही से देखोगे कभी नहीं भूलोगे, ठीक है। ये देखो मेरे दोस्त, one by seven, one by seven क्या है आपका, ये जीरो पॉइंट एक चार दो आठ पाँच सात, इस पर है रेकरिंग, क्या है, रेकरिंग है, ठीक है। अब ये रेकरिंग है तो अब क्या करेंगे, अब हमें निकालना है दो बटा सात का मान, तो दो बटा सात लिखेंगे, दो बटा सात हमने लिख लिया। अब दो बटा सात लिख लिए तो क्या हम दो बटा सात को एक बटा सात गुना दो लिख सकते हैं क्या? बिल्कुल, क्योंकि ऊपर एक भी है दो भी ऊपर है, दो सौ एक से करेंगे दो, नीचे सात, दो बटा सात आ गया। तो यहाँ से देखो एक बटा सात का मान ये है जीरो पॉइंट एक चार दो आठ पाँच सात, ठीक है। किसका मान है, एक बटा सात का, और गुना इसमें कर दो दो से। अब दो से गुना करोगे तो क्या होगा, इसका दोगुना हो जाएगा। तो हम क्या करते हैं कि रफ में गुना करने जाएंगे ना तो बहुत टाइम लगेगा, ठीक है। हम डायरेक्ट गुना कर लेते हैं, या मेरे पास कैलकुलेटर है ना, उसी से करते हैं। आप टेंशन ना लो, हम अपने कैलकुलेटर खोज कर लाते हैं। कहाँ है मेरा भाई कैलकुलेटर?
हेलो, कहाँ हो? कहाँ छिप गया यार, नहीं दिख रहा है। हेलो हेलो मित्र, कहाँ चले गए आप? नहीं मिल रहा है। माय गॉड, मिल जा। हेलो हेलो हेलो, नहीं मिल रहा है। लगता है हमसे गुस्सा हो गया, उसको कभी हमने यूज किया नहीं अभी तक, ठीक है, तो उसको गुस्सा होने देते हैं, ठीक है। हम अपने हाथ से ही इसको मल्टीपल करेंगे। जाओ तुम गुस्सा हो जाओ। तो zero point one four two eight five seven को टू से करना है, ठीक है। तो क्या होगा, टू सेवन जा फोर्टीन की फोर कैरी वन, फाइव टू जा टेन और इलेवन वन, एट सिक्स जा सिक्सटीन और सेवेंटीन, ये फाइव हो जाएगा, ये एट हो जाएगा और ये टू हो जाएगा, ये पॉइंट और ये जीरो, ये इतना आ जाएगा। तो इसको लिख लो zero point two eight five seven one four. हमारा कैलकुलेटर हमसे गुस्सा हो गया है, नहीं मिल रहा था, हम लोग अपने हाथ से कर लिए। अब थ्री बाई सेवन है, तीन बटा सात, तो तीन बटा सात को कैसे करेंगे, एक बटे सात और गुना थ्री लिख सकते हैं जस्ट उसी की तरह। अब क्या करेंगे, एक बटा सात को मान आप जानते हैं, रखो जीरो पॉइंट एक चार दो आठ पाँच सात, इस पर रिकरिंग लगा देंगे, आई इंटू तीन से करेंगे। यहाँ रिकरिंग लगाना भूल गए हैं, इसको लगा लो, ठीक है। और जो आंसर आएगा वो भी रिकरिंग में ही आएगा, याद रखिएगा, ठीक है। अब इसको गुना करेंगे तो कितना होगा, आइए रफ में करते हैं। जीरो पॉइंट एक चार दो आठ पाँच सात में तीन से करना है, सत्तर के इक्कीस की एक हासिल दो, पैंतीस पंद्रह दो सत्रह, अठारह के चौबीस दो नहीं सत चौबीस एक पच्चीस हासिल दो, तीन दूनी छः दो आठ, तीन चौका बारह की दो, तीन और तीन, जीरो पॉइंट इतना कितना जाएगा। अच्छा यहाँ पर फोर होगा क्या, थ्री, हाँ फोर हो जाएगा। Zero point four two eight five seven one और इस पर लगा देंगे रेकरिंग, ये आपका आंसर, ठीक है। ऐसे ही four by seven, five by seven, six by seven को आपको फाइंड कर देना है। तो ये आपके लिए देते हैं। फोर बाई सेवन को कैसे बनाओगे, तो one by seven I into four, आप जानते हो वन बाई सेवन का वैल्यू जीरो पॉइंट एक चार दो आठ पाँच सात, और गुना कर देना है चार से, आंसर गुना करके लिख देना। उसके बाद आप फाइव बाई सेवन को कर देना जस्ट ऐसे ही, उसके बाद सिक्स बाई सेवन को कर देना, ठीक है।
और इसे करके आप होमवर्क में चेक भी करा सकते हो। और एक इम्पॉर्टेंट सूचना, जिनको मेंबरशिप में ज्वाइन होना है, नाइन्थ जो आपका Hindi medium है, ये पूरा फुल कोर्स पढ़ना है। यदि आपको भी लगता है मैथ हमारा वीक है, आप हमारे ऐप से ज्वाइन हो सकते हो। ऐप का नाम है C A R B Carb Academy. अब इस Carb Academy ऐप पर कहाँ मिलेगा, जाइए प्ले स्टोर पर, जानते हो ना प्ले स्टोर, प्ले स्टोर पर Carb Academy सर्च करिएगा और उसको Download करिएगा। उसके बाद या आप जो वीडियो देख रहे हो इसके डिस्क्रिप्शन में भी देखोगे तो ऐप का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से भी Download कर सकते हो। देखो क्या है, ऐप से जुड़ने के लिए Live Class चलती है, उसमें क्या है कि हंड्रेड परसेंट आपको नाइन्थ की मैथ कंप्लीट करने की फुल गारंटी है। यदि आपका मैथ वीक है तो आपको अलग से मेहनत किया जाता है, आपका मैथ स्ट्रॉन्ग करने की फुल गारंटी हंड्रेड परसेंट दी जाती है। जिनको ज्वाइन करना है ना, जल्द से जल्द Carb Academy ऐप Download करके मात्र आपको फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ लगेगा। इसमें पूरा फुल कोर्स मैथ कंप्लीट कराने की गारंटी ली जाती है। यदि आपको ज्वाइन करना है, जाकर वहाँ ज्वाइन करके उदय बैच क्लास नाइन्थ आप ज्वाइन करिए चार सौ निन्यानवे में। जब तक आपका टेंथ में नहीं चले जाओगे तब तक के लिए फ़ी है। और साथ में याद रखिएगा मेरा बात, यदि आपको नहीं करने आ रहा है सब कैसे होगा, eight three eight three eight nine six one one nine पर कॉल करिए और सर से बात करिए कैसे ज्वाइन करना है। मिलिए इस क्वेश्चन नंबर थ्री से। ये आपका जो क्वेश्चन थ्री है ना, आ, सबसे ज़्यादा आपको इम्पोर्टेंट है आप लोग का prashnavali 1.3 का, ठीक है। मतलब इतना समझ लो जो आप लोग पढ़ रहे हो ना संख्या पद्धति Chapter 1 का सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। और आप लोग को बता दें कि जब भी आप लोग नाइन्थ के बेस पर कोई एक्स्ट्रा एग्जाम दोगे आपको इस, इस तरह का प्रश्न जरूर आता है, ठीक है। और इस क्वेश्चन को करने से थोड़ा माइंड भी आप लोग का ग्रो होता है, तो थोड़ा ध्यान से चलिएगा, ठीक है। क्या बोला है, निम्नलिखित को P बटा Q के रूप में व्यक्त कीजिए, जहां P और Q पूर्णांक है तथा Q not equal to zero है। मतलब कि जो क्वेश्चन दिए गए हैं ना उनको P बटा Q के रूप में बताना है, ठीक है। आइए हम पहले प्रश्न से बात करते हैं कि पहला प्रश्न क्या बोल रहा है, और ये बोल रहा है 0.6 पर रेकरिंग और इसे P बटा Q के रूप में करनी है। तो सबसे पहले ना हम क्या करेंगे, इसे मान लेंगे x, माना माना x बराबर 0.6 पर रेकरिंग है तो रेकरिंग, ठीक है। अब देखो तो हमने आपको पहले क्वेश्चन में समझाया था, रेकरिंग का मतलब होता है ये सिक्स पर रेकरिंग है, तो इस रेकरिंग का मतलब हुआ कि सिक्स जो है, छः जो है, ये बार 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 आ रहा होगा। तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, एक्स बराबर जीरो पॉइंट छः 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 ऐसे डॉट डॉट आ रहा होगा, और इसको हम मान लिए फर्स्ट समीकरण, ठीक है।
दोनों बात एक ही है, हमने इसको ऐसे लिख लिया। अब जानते हो क्या करते हैं, हम ये देखेंगे पॉइंट के बाद कितने अंक पर रिकरिंग है। तो एक अंक पर रिकरिंग है ना, तो जानते हो क्या करेंगे, दोनों तरफ दस से गुना करेंगे। मतलब एक पर रिकरिंग रहेगा दस से, दो पर रहेगा सौ से, तीन पर रिकरिंग हज़ार से। तो एक पर रिकरिंग है ना, तो क्या करेंगे हम, करेंगे दोनों तरफ। ये क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमें P बटा Q के रूप में दिखाना है। दोनों तरफ, दोनों तरफ दस से गुणा करने पर, गुणा करने पर क्या हो जाएगा, जब दोनों तरफ दस से गुणा करेंगे, एक्स ले और दस ले करेंगे तो ये दस एक्स हो जाएगा बराबर। इसमें दस ले जब गुना करेंगे तो पता है क्या होगा, जीरो पॉइंट छः छः में दस से जब गुना करोगे तो ये छः पॉइंट छः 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 आ जाएगा और ये डॉट डॉट चलते जाएगा। आप गुना करके चेक कर लेना, इसमें दस से करोगे तो ठीक है। अब देखो जब बीच में बराबर का साइन रहता है तो याद रखिएगा यहाँ पर इम्प्लाइड डेट का साइन देना जरूरी होता है, नहीं तो एग्जामिनर गलत काट देगा आपका, ठीक है। अब देखो क्या करेंगे, अब ये दस एक्स है ना, तो ठीक है। अब छः पॉइंट छः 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 को हम क्या लिख सकते हैं पता है, इसे हम ऐसे लिख सकते हैं क्या कि छः प्लस जीरो पॉइंट छः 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 डॉट डॉट डॉट। क्या लिखने से कोई दिक्कत क्या होगी, नहीं हो सकती, क्योंकि जब इसको जोड़ेंगे ना ये चीज़ आ जाएगा। अब आपको सर आप ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमें पी बटा क्यू के रूप में करना है। समझ में आ गया बात, चलो बहुत बढ़िया। अब आगे बढ़ेंगे, ये टेन एक्स है, ठीक है, और ये छः है। अब एक बात बताओ, जीरो पॉइंट छः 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 के बदले हमने क्या माना है, एक्स, तो इसके बदले हम एक्स लिख सकते हैं क्योंकि एक्स के बराबर है, हमने एक्स लिख दिया। अब क्या होगा, दस एक्स और ये प्लस है, इधर जाएगा तो माइनस, अब बराबर में छः, दस में से एक्स जाएगा कितना होगा, नौ एक्स हो जाएगा, बराबर छः हो जाएगा। अब एक्स में नौ क्या कर रहा है, गुना, बराबर में जाएगा तो क्या कर देगा, भाग, तो नौ बटा छः हो गया। अब ये दोनों जो अंक है ना ये तीन से कट जाएगा, तीन दूना छः, तीन का नौ, यानी एक्स बराबर जो मान आया ये आ गया दो बटा तीन, ये आपका फाइनल आंसर, ठीक है। तो देखो तो ये पी बटा क्यू के रूप में है कि नहीं है, बिल्कुल है। तो ऐसे ही सारे क्वेश्चन को करना है, समझ गए बात को। तो क्या क्वेश्चन नंबर सेकंड बना सकते हो? नहीं बनेगा, आइए आपको बताएंगे तो बन जाएगा, कोई कठिन नहीं है, इजी है, ठीक है। अब बस पेशेंस बनाए रखो, समझ में आएगा। सेकंड, इसका दूसरा प्रश्न, जीरो पॉइंट चार और सात पर सिर्फ रेकरिंग है, ठीक है। तो सात पर रेकरिंग है तो कैसे बनेगा, सबसे पहले तो हम इसे मानेंगे, माना माना x बराबर जीरो पॉइंट चार सात पर रेकरिंग, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब क्या करेंगे, अब यहाँ से x बराबर, अब ये क्या है, जीरो पॉइंट, ये चार का चार, ये सात पर रेकरिंग है ना, सात पर रेकरिंग का मतलब है सात ये बार बार आ रहा होगा, सात क्या होगा, बार बार आ रहा होगा। इसको मान लो फर्स्ट समीकरण, ठीक है। अब देखो क्या करेंगे हम इसमें दोनों तरफ, क्योंकि पॉइंट के बाद एक डिजिट पर रेकरिंग है ना, एक पर सिर्फ रेकरिंग है, तो हम क्या करेंगे, दोनों तरफ दस से क्या करेंगे, गुना कर देंगे, ठीक है। आ, दोनों तरफ दोनों तरफ दस से गुणा करने पर, ठीक है, दस से गुणा करेंगे तो क्या होगा, ये दस एक्स बीच में बराबर है तो यहाँ इम्प्लाइड का साइन देना जरूरी है। अब इसमें दस से करेंगे तो क्या होगा, four point seven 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 dot dot dot, और इसको मान लो समीकरण सेकंड है, ठीक है। अब देखो अब क्या करेंगे, अब यहाँ ध्यान देना, यहाँ अगले डिजिट में और क्या करेंगे, इसमें एक बार और दस से गुना करेंगे। अब सोचोगे कि सर ये क्यों, लिखेंगे पुनः, पुनः दोनों तरफ दस से गुणा करने पर, गुणा करने पर, ठीक है, क्या हो जाएगा, जब दस ले गुणा करेंगे तो ये हंड्रेड एक्स हो जाएगा। और हमने किया क्यों, क्योंकि यहाँ फोर्टी सेवन है ना, भले ही सेवन पर एकरिंग है तो हमने फर्स्ट काम ये दस से किया, लेकिन हमको क्या करना होगा, फोर्टी सेवन को अलग करना होगा और जो सेवन सेवन वाला है इसको अलग करना होगा, ये वाला जो काम है इसको अलग करना होगा, ठीक है, वो हम करना चाह रहे हैं। कैसे होगा, तो देखो सबसे पहले हम जब इसमें दस से गुना करेंगे ना तो ये हो जाएगा फोर्टी सेवन, इस बार क्या हो जाएगा forty seven point seven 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 ये डॉट डॉट आते जाएगा। अब हम इसे क्या लिख सकते हैं, इससे हम हंड्रेड एक्स और ये सैंतालीस है ना, सैंतालीस को पता है क्या लिख सकते हैं, तैंतालीस और प्लस चार पॉइंट सात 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 डॉट डॉट डॉट। अब दोनों को जोड़ोगे ये वाला आ जाएगा। समझ में आया, हम लोग इसको अलग करना चाह रहे थे, ये जो चीज़ है ना इसको अलग करना चाह रहे थे, ठीक है, इसलिए हमने दो बार दस से गुना किया। अब क्या करेंगे, अब देखो ये हंड्रेड एक्स बराबर ये तैंतालीस, अब प्लस ये फोर पॉइंट सात सात है ना, इसको हमने क्या माना एक्स, तो यहाँ पर लिख देंगे एक्स। अब क्या होगा, हंड्रेड एक्स बराबर ये प्लस इधर जाएगा तो माइनस बराबर तैंतालीस, ठीक है। अब देखो तो अब क्या करेंगे, हंड्रेड एक्स में से एक्स घटेगा तो कितना आएगा, निन्यानवे एक्स बराबर तैंतालीस। अब होगा यहाँ से देखो एक्स बराबर तैंतालीस बटा एक गुना में है ना, इधर आएगा तो भाग में हो जाएगा, और जो ए आया है ये क्या आया है, परिमेय संख्या के रूप में आया है। हो गया कंप्लीट आंसर। समझ में आया सबको? तो इस तरह से आपको क्वेश्चन बनाना होता है और ये बहुत इजी होता है। अगला देखो क्वेश्चन नंबर थर्ड, इसका zero point zero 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 point zero zero one, ये तीनों पर रिकरिंग है, ठीक है। जब तीन पर रिकरिंग रहेगा तो क्या बोले आपसे, जब एक पर आएगा तो दस से, दो पर आएगा हंड्रेड से, तीन पर आएगा थाउजेंड यानी हज़ार से। तो सबसे पहले माना माना एक्स बराबर जीरो पॉइंट जीरो जीरो एक पर रिकरिंग। इसको मतलब क्या हुआ कि ये जो जीरो पॉइंट जीरो जीरो एक है बार बार आ रहा होगा, इसका मतलब है ये जीरो पॉइंट जीरो जीरो एक, जीरो जीरो एक, जीरो जीरो एक डॉट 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 आ रहा होगा। अब हमें पता है कि पॉइंट के बाद तीनों पर रिकरिंग है ना, तो हंड्रेड नहीं थाउजेंड से, एक हज़ार से करेंगे। लिखेंगे दोनों तरफ, दोनों तरफ एक हज़ार से गुणा करने पर, एक हज़ार से गुणा क्या करेंगे, करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक हज़ार एक्स बराबर, इससे गुना करेंगे क्या होगा, जब इसमें एक हज़ार से गुना करेंगे तो हो जाएगा वन पॉइंट जीरो जीरो एक जीरो जीरो एक जीरो जीरो एक डॉट डॉट आते रहा होगा। अब देखो बीच में बराबर है तो इम्प्लाइड का साइन लिखेंगे, वन थाउजेंड एक्स बराबर, इसको हम क्या लिख सकते हैं, एक प्लस जीरो पॉइंट जीरो जीरो एक जीरो जीरो एक जीरो जीरो एक डॉट डॉट आते रहा होगा। अब यहाँ से वन थाउजेंड एक्स बराबर ये एक, और इसको आपने क्या माना है एक्स ना, तो यहाँ पर हो गया एक्स, ठीक है। अब क्या करेंगे, वन थाउजेंड एक्स और ये प्लस इधर जाएगा तो माइनस बराबर में एक, यहाँ से क्या होगा, इसमें से इसको माइनस करेंगे, ये नौ हज़ार सॉरी नौ सौ निन्यानवे एक्स हो जाएगा, अब बराबर में एक। अब एक्स में गुना कर है ना, इधर जाएगा तो क्या करेगा भाग, एक बटा नौ सौ निन्यानवे, योर आंसर, ठीक है।
आई होप कि आप लोग को क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, बहुत ही इजी था, कोई कठिन नहीं था, ठीक है। समझ में आया ना सबको, कोई दिक्कत नहीं है, सबको समझ में आ गया। चलो अब हम नेक्स्ट वीडियो में क्वेश्चन नंबर फोर को सॉल्व करेंगे, ठीक है, पार्ट टू में। तो जो लोग Live Class करना चाहते हैं जा कर के Carb Academy एक बार फिर से लिख देते हैं, Carb Academy ये ऐप को Download करें, Download करके अपना पूरा सब्जेक्ट तैयारी करें। मात्र आपको फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ लग रहा है। मैथ की फुल गारंटी है कंप्लीट कराने की, यदि आप वीक होंगे फिर भी आपको अच्छे से कंप्लीट कराया जाएगा। तो जो लोग ज्वाइन करना चाहते हैं Carb Academy ऐप Download करें, इन वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है या प्ले स्टोर से जाकर Download कर सकते हैं। यदि कोई डाउट दिक्कत हो इस नंबर पे कॉल करके सर से बात करो और आपको सुझाव ज़रूर देंगे, ठीक है। चलो बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.